नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको टेस्टी चाउमीन बनाने के लिए बताऊँगी। तो चलिए, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी हुई घंटी को दबा दीजिए। तो चलिए हम बताते हैं कि ये टेस्टी चाउमीन कैसे बनाएँ जो बाज़ार से भी अच्छा हो। तो ये बाज़ार में आपको इस तरह के चाउमीन मिल जाएँगे। आप बाज़ार से चाउमीन ले आइए और इसको जो है आप उबाल लीजिए। इसको किसी बर्तन में डाल करके इसको उबलने दीजिए। और देखिए ये हमारा चाउमीन उबल गया है। इसे आप किसी बर्तन पे निकाल लीजिए और इसके साथ देखिए आपको मिक्स करना है। ये है हमारा गाजर, ये शिमला मिर्च, हरा पत्ता पत्ता गोभी और हरा मिर्च। इसको आप बारीक काट लीजिए। और अब देखिए हम यहाँ कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, कढ़ाई को गर्म कर लिए हैं और इस पर थोड़ा सा तेल डालिए, बहुत अधिक तेल नहीं डालना आपको, थोड़ा सा तेल डालिए और उस पर ये जो आप लंबे लंबे कट करके रखे हैं, बारीक नहीं काटना आपको, लंबा लंबा कट करना है, कद्दूकस में जैसे मशीन से करते हैं उस तरह का लंबा लंबा कट कर देना है और इस पे जो है आपको डाल देना है और इसको भून लेना है। थोड़ा सा ये सभी सामग्री इस पे डाल करके आपको भूनना है, थोड़ा देर तक हल्का फ्राई करना है इसको। और देखिए ये इस तरह से हल्का फ्राई जब हो जाए तो इस पे हरा मिर्च जो है उसको भी हम डाल देंगे। अब इस पे जो है हम मसाला डालेंगे। चाउमीन मसाला डालने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम इस पे सोया सॉस डालेंगे। थोड़ा सा सोया सॉस डालेंगे, फिर थोड़ा सा चिली सॉस डालेंगे और इस पे थोड़ा सा हम टोमेटो सॉस डालेंगे। तो इन तीन चीज़ों को हम मिक्स करेंगे पहले और इसको देखिए हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हरा जो हम जो डाले थे पहले सामग्री सब्जी वगैरह, वो आपको बहुत कम मात्रा में फ्राई करना है और उसके बाद आपको इस पे देखिए हम चाउमीन को डाल दिए हैं और देखिए चाउमीन कितना खूबसूरत उबाल हुआ है इसका, एकदम पूरा उबाल नहीं करना है इसको। और देखिए इसको इस तरह से मिक्स करते जाइए और इसको अब इस पे बहुत कुछ नहीं देना है, बस इतना साइज़ से ही हमारा चाउमीन बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इस पे जो है हम मिक्स कर लिए हैं और देखिए इसको हम चम्मच के सहायता से, कांटा के सहायता से इसको मिक्स कीजिए। ये बहुत ही, ये टूटेगा नहीं इससे। अब हम इस पे थोड़ा सा नमक डालेंगे।
तो देखिए ये हमारा बन गया है। और अब हम इस पर नमक डाल करके, थोड़ा सा नमक डाल करके हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये हमारा चाउमीन बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए ये चाउमीन बन गया। इसको मिक्स कर लीजिए और इसको एकदम गर्मा गर्म सर्व कीजिए, बहुत ही खूब टेस्टी लगेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएँ। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.